Rajasthan की भजनलाल सरकार अब एक्शन मोड में दिख रही है। विधायकों को शपथ दिलाने के लिए प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कर दी गई है। प्रोटेम स्पीकर बनाए गए वरिष्ठ विधायक कालीचरण सराफ को कल शाम राज्यपाल कलराज मिश्र ने जयपुर स्थित राजभवन में शपथ भी दिला दी। विधानसभा सत्र 20 और 21 को बुलाया जा सकता है। इसमें सभी विधायकों को प्रोटेम स्पीकर शपथ दिलाएंगे। इसी दौरान विधानसभा अध्यक्ष पद पर भाजपा की ओर से मनोनीत विधायक वासुदेव देवनानी का चयन भी हो जाएगा। इसके बाद मंत्रिमंडल विस्तार होगा। मंत्रियों के नामों को एक दिन पहले ही मुख्यमंत्री के दिल्ली दौरे में हरी झंडी मिल चुकी है। दरअसल सोलहवीं विधानसभा के लिए राज्यपाल कलराज मिश्र ने कल राजभवन में आयोजित संक्षिप्त समारोह में पूर्व मंत्री और वरिष्ठ विधायक कालीचरण सराफ को प्रोटेम स्पीकर की शपथ दिलाई। इस अवसर पर मुख्यमंत्री bhajanlal sharma, विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी, वासुदेव देवनानी, उप मुख्यमंत्री प्रेमचंद बैरवा सहित अन्य विशिष्ट जन उपस्थित रहे। प्रोटेम स्पीकर के साथ तीन सदस्यीय पैनल भी बनाया गया है। इसमें वरिष्ठ विधायक दयाराम परमार, प्रताप सिंह सिंघवी और किरोड़ीलाल मीणा शामिल हैं। Rajasthan में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री बनने के बाद अब मंत्रिमंडल की बारी है। जानकारी के अनुसार दिल्ली में मुख्यमंत्रियों के कोर ग्रुप की बैठक में मंत्रिमंडल में शामिल किए जाने वाले चेहरों पर भी मुहर लग गई है। पहले चरण में मंत्रिमंडल में करीब 15 से 18 विधायकों को मौका मिल सकता है। मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्रियों की तरह ही ज्यादातर युवा चेहरों को मंत्रिमंडल में मौका मिलेगा। भाजपा आलाकमान का मानना है कि मंत्रिमंडल में मुख्यमंत्रियों के हमउम्र नेताओं को शामिल करने से सरकार चलाने में सहूलियत होगी। सीएम bhajanlal sharma दोनों उप मुख्यमंत्रियों दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा के साथ दिल्ली दौरे पर रहे। भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा के आवास पर कोर ग्रुप की बैठक शुरू हुई। इसमें सीएम bhajanlal sharma ने दोनों उप मुख्यमंत्रियों के साथ शामिल हुए। गृह मंत्री अमित शाह, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, अर्जुन राम मेघवाल, राजेंद्र राठौर सहित प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और राज्य प्रभारी अरुण सिंह की मौजूदगी में राज्य के सभी हिस्सों और वर्गों को मंत्रिपरिषद में भागीदारी पर मंथन हुआ। कोर ग्रुप के सदस्यों ने कुछ नाम सुझाए और दावेदारी के कारण भी गिनाए। सूत्रों ने बताया कि राज्य में 27 मंत्री बनने की गुंजाइश है, लेकिन 15 से 18 नामों पर सहमति बनी है। वहीं जल्द मंत्रिमंडल विस्तार को देखते हुए प्रदेश के कई विधायक लॉबिंग में जुट गए हैं। इसके लिए जयपुर से दिल्ली तक दौड़ लगाई जा रही है। कुछ विधायक संघ के नेताओं से भी संपर्क साध रहे हैं ताकि वहां से मंत्री बनने के लिए सिफारिश कराई जा सके। तो कई विधायक दिल्ली में वरिष्ठ नेताओं से संपर्क कर दावेदारी मजबूत कर रहे हैं। सूत्रों के अनुसार इस बार वरिष्ठ विधायकों के साथ नए चेहरों को ज्यादा शामिल किया जा सकता है। इसमें जातिगत संतुलन रखा जाएगा ताकि लोकसभा चुनाव में पार्टी को फायदा मिल सके।